नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
दिल्ली के कृष्णा नगर में डबल मर्डर के आरोप में पुलिस ने दो चचेरे भाइयों को गिरफ्तार किया है। दोनों भाइयों ने वेब सीरीज देखकर हत्या का प्लान बनाया था। मर्डर से पहले उन्होंने दो वकीलों से इसके बारे में एडवाइस भी ली। हत्यारों ने हत्या की साजिश में मिशन माला माल नाम दिया। पुलिस के मुताबिक आरोपी मर्डर के बाद घर में रखे पैसे लूटकर अमीर बनना चाहते थे, मगर कॉल डिटेल रिकॉर्ड से उनकी पहचान हुई और पकड़े गए। पुलिस का कहना है कि एक आरोपी सिंगर है, वह स्क्रिप्ट और गाने लिखता है। ओटीटी प्लेटफॉर्म पर एक अपकमिंग फिल्म प्रोजेक्ट पर काम भी कर रहा था। वहीं दूसरा साइंस ग्रेजुएट है और बिहार के कई स्कूलों में पढ़ा चुका था। यह मामला 25 मई का है, जब किशन और अंकित नाम के दो चचेरे भाइयों ने कृष्णा नगर के ई ब्लॉक में रहने वाली तिहत्तर साल की राजरानी और उनचालीस साल की बेटी गिन्नी की हत्या कर दी। किशन एक मेडिकल इक्विपमेंट बनाने वाली कंपनी में मार्केटिंग मैनेजर के रूप में काम करता है। उसे ऑनलाइन ट्यूशन देने वाली एक वेबसाइट पर बतौर ट्यूटर रजिस्ट्रेशन करवाया, जिससे वह राजरानी के संपर्क में आया। राजरानी को अपनी दिव्यांग बेटी गिन्नी के लिए कंप्यूटर टीचर की जरूरत थी। किशन ने उनकी बेटी की ट्यूशन के लिए अप्रैल से राजरानी के घर जाना शुरू किया और धीरे-धीरे मां बेटी का विश्वास हासिल कर लिया। राजरानी ने किशन को ऑनलाइन पेमेंट देने के लिए अकाउंट डिटेल शेयर की। अकाउंट नंबर मिलने के बाद किशन को पता चला कि उनके बैंक खाते में 50 लाख रुपए से अधिक थे। इससे आरोपियों के मन में लालच जागा और उन्होंने हत्या और लूट का प्लान बनाया। किशन ने भाई अंकित के साथ मिलकर व्हाट्सएप पर इस साजिश को मिशन मालामाल नाम दिया। पुलिस के मुताबिक घटना से एक दिन पहले अंकित असम से दिल्ली आया और अपनी बहन की शादी में शामिल हुआ। फंक्शन से लौटते वक्त उसने लक्ष्मी नगर में चाकू खरीदे। इस बीच राजरानी अपनी बेटी के लिए एक ट्यूटर की तलाश कर रही थी और किशन ने अंकित को उनसे मिलवाया।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।